Yes sir.
कहाँ फंसी थी एक बार बोल दो, हम वापस से उसको बता देते हैं। देखो एक बार हम पहले बताते हैं, वो सुन लो फिर बात करते हैं। ये जो वॉयलेट वाला है दिख रहा है, इसका बात कर रहे हैं, ये एक्टिव साइट है ए बैंड का, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ इस ग्रीन और ब्लैक के नीचे ये जो है ये एक्टिव साइट है आई बैंड का, ठीक है। बोलो, बोलते रहो तुम, माइक अनम्यूट कर लो, अभी अकेले हो तुम अनम्यूट।
Yes sir.
हाँ, अब देखो इस दोनों को बाइंड करने से रोक रहा है कौन, ट्रोपोनिन और ट्रोपोमायोसिन, ठीक है। अब देखो ये जो होता है ये फिक्स होता है, ये जो होता है ये स्ट्रेचेबल या मूवेबल होता है, ठीक है।
Hmm. Yes sir.
अब देखो जैसे ही कोई इंपल्स आएगा तो इंपल्स के इन्फ्लुएंस में से सार्कोप्लाज्म में ये सब हो रहा है, आ, मसल फाइबर के साइटोप्लाज्म में। अगर ये म-, याद करो, ऐसा बना के दिखाई दे तुमको,
Yes sir. Yes sir.
इसमें ये सब फाइबर्स है, ये जो एक एक लाइन दिख रहा है, तो ये सब कहाँ है, इस मसल सेल के, आ, आप समझो मसल बंडल के साइटोप्लाज्म में है ना। या हर एक जो है, हर एक ये अगर मान लो एक मसल सेल है तो इसका ये साइटोप्लाज्म होगा चारों तरफ, बोलो।
Yes sir.
हम्म, तो ये जो मसल फाइबर्स है मेरे वो साइटोप्लाज्म में है। जैसे ही इंपल्स आता है तो इन मसल फाइबर्स में, अ, कैल्शियम आयन रिलीज हो जाता है। साइ-, उसके साइटोप्लाज्म में क्या रिलीज हो जाता है, बोलो, Calcium ion.
Calcium ion.
उस कैल्शियम आयन के इन्फ्लुएंस में, उस कैल्शियम आयन के इन्फ्लुएंस में क्या होता है, एक सेकंड रुकना, हाँ, उस कैल्शियम आयन के इन्फ्लुएंस में, या यूँ बोलो कि उस कैल्शियम आयन के प्रेजेंस में क्या होता है कि ये जो ट्रोपोनिन ट्रोपोमायोसिन है ये उससे बाइंड कर जाता है, और ट्रोपोनिन ट्रोपोमायोसिन बाइंड हुआ तो उस जो आई बैंड के एक्टिव साइट को देखो ढके हुए है वो वहाँ से हट जाएगा, ठीक है। कैल्शियम आयन आया, वो ट्रोपोनिन ट्रोपोमायोसिन से बाइंड हुआ और उसको वहाँ से हटा दिया। जैसे ही वो वहाँ से हटा, आई बैंड का एक्टिव साइट देखो फ्री हो गया है ना। अगर यहाँ से ये हट गया तो वो तो फ्री हो जाएगा, और जैसे ही फ्री हुआ ये जो ऊपर में मायोसिन का एक्टिव साइट था वो उससे अटैच हो जाएगा। अटैच कैसे होगा, अब मान लो यहाँ पे एक्टिव साइट और यहाँ ये है, तो देखो कि दो मैग्नेट अगर एकदम नजदीक हो लेकिन बीच में हल्का गैप हो तो वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करता है, तो ये वाला इसको खींचेगा, खींचेगा। तो इस साइड का अगर हम बात करें, इस साइड का, अभी हम इस साइड का बात कर रहे हैं, ये इसको इधर खींचेगा, इस वाले को खींच रहा है, क्योंकि देखो ये वाला फिक्स है लेकिन ये वाला मूवेबल है, आई बैंड मूवेबल है, देखो आई बैंड के नीचे लिख दिए, तो ये खिंचाया ऐसे आके जुड़ गया, दिख रहा है, यहाँ था ऐसे आके जुड़ा, तो थोड़ा अंदर की तरफ आया है, है ना।
Yes.
उसी तरह इधर वाला, इधर वाला ऐसे आके जुड़ेगा, समझ रहे बात। तो ये कॉन्ट्रैक्ट करा, और जब कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो देखो दोनों आई बैंड आकर यहाँ पे ऐसे जुड़ जाएगा, समझ में आ रहा है, ये गैप फिल हो जाएगा।
Yes sir.
तो अगर वो गैप फिल हुआ तो जब कोई मसल कॉन्ट्रैक्ट करता है तो आप आपसे पूछेगा कौन सा जो लाइन है या जोन है वो डिसअपियर हो जाएगा, तो कौन गायब हो जाएगा? एच जोन। एच जोन वो जगह था जहाँ पे आई बैंड नहीं था, लेकिन अब जब कॉन्ट्रैक्ट करा तो दोनों आई बैंड आके ऐसे चिपक गया, तो ये जो गैप था ये तो गायब हो गया। आप समझ रही हो?
Yes sir. Yes sir.
हम्म, अभी भी कोई डाउट है तो बोलो।
नहीं सर।
पक्का आगे बढ़े?
Yes sir.
चलिए, I guess इस वाले को ना हमको वहाँ,
सर तो डायग्राम में ऐसे पूरा एकदम ऐसे करके लिखना भी पड़ेगा?
हाँ जैसे हम लिखे वैसे लिखना पड़ेगा, ठीक है। और हम रुको एक काम करते हैं, इसको यहाँ पे चिपका ही देते हैं तुम्हारे पीडीएफ में, कोशिश करते हैं अगर चला गया तो it is well and good, नहीं जाएगा। कुछ ऐड सिर्फ टेक्स्ट हो सकता है ना। अच्छा कोई नहीं, let me try, हम कोशिश करेंगे दोनों को एक साथ कर दें, ये पेज खाली छोड़ देते हैं। चलिए अब हम लोग लिखेंगे उस जो पूरा मैकेनिज्म था उसको लिख देते हैं ताकि तुमको याद रहे कि कैसे क्या हुआ था। डालो हेडिंग, कॉन्ट्रैक्शन मैकेनिज्म लिखिएगा इसमें। वैसे हम जो बताए वो तो सब सेम ही है, इसको तुम भेज देंगे तब भी लिख लोगे, बट चलो लिख लो। रिगार्डिंग मसल कॉन्ट्रैक्शन, रिगार्डिंग
सर आप कहाँ लिख रहे हैं? नहीं दिख रहा है।
नहीं दिख रहा, एक बार और हम शेयर करते हैं स्क्रीन। अब दिख रहा है?
Yes sir.
हम्म, तो regarding muscle contraction the most accepted theory, the most accepted theory was given by, was given by, हाँ, मोस्ट एक्सेप्टेड थ्योरी का पहले तो नाम बता दो, ऐसे लिख देते हैं Huxley and Huxley, Huxley and Huxley, ये दोनों आपस में फादर एंड सन थे। खैर, मोस्ट एक्सेप्टेड थ्योरी का नाम क्या है? उसका नाम है sliding filament theory, Sliding filament theory, जिसको हम लोग अभी अभी समझे कि एक्टिन वाला जो बैंड है, अ, यानी आई बैंड जो है वो अंदर स्लाइड होता है। <clears throat> क्या कैसे होता है इवेंट्स देख लीजिए। इवेंट्स लिखेंगे। First, for muscle contraction, for muscle contraction stimulation comes from brain, stimulation comes from brain, stimulation comes from brain and conducted by <coughs> and conducted by motor nerve and conducted by motor nerve that releases that releases acetylcholine and that releases acetylcholine at a neuromuscular junction. ये न्यूरोमस्कुलर जंक्शन का मतलब पता है सोनाली?
सर जहाँ पे बाकी चीजें भी मतलब कनेक्ट होते हो एक जगह।
जंक्शन किसको बोलते हैं ये याद है? बताए थे सेल जंक्शन,
हाँ, जैसे मतलब दो अलग चीज या फिर कोई जो।
जहाँ भी कोई दो तरह का चीज जुड़े that is junction. Neuromuscular junction वो जगह जहाँ नर्वस टिश्यू मस्कुलर टिश्यू से जुड़े।
Yes sir.
<clears throat> ठीक है, ठीक है,
यस सर, वही तो हम भी बोल रहे थे सर।
हाँ। Next point, acetylcholine receptor. Acetylcholine याद होगा, बताए थे टेंथ में भी, ये न्यूरोट्रांसमीटर होता है। Acetylcholine receptor present on sarcolemma, present on sarcolemma, the acetylcholine receptor present on sarcolemma receives signaling, Receives signaling and transfer and transfers it to and transfers it to SR. SR क्या? सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जैसा होता है नॉर्मल सेल में, उसी तरह सार्को, सार्कोमियर में यानी मसल फाइबर सेल में, मसल सेल में, मसल फाइबर नहीं बोलेंगे, मसल सेल में उसी इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम बोलते हैं। कैसा होता है ये? तो this is analogous to endoplasmic reticulum and transfers it to SR for releasing of calcium ion, for releasing of calcium ions, ठीक है, and also to myofibrils, and also to myofibrils, ठीक है। बोलिए यहाँ तक में कोई दिक्कत तो एक बार पढ़ लो क्या लिखे हैं, क्योंकि सब कुछ पहले बता चुके हैं। बोलिए।
सर एक मिनट, पीडीएफ थोड़ा नीचे कीजिए ना। वो ऊपर में आप लिखे थे ना, मतलब accepted theory was given.
By Huxley and Huxley, दो साइंटिस्ट थे, बाप और बेटा।
और सर वो जो स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी मतलब वो था।
उस एक्सेप्टेड थ्योरी का नाम है, उस एक्सेप्टेड थ्योरी का नाम है।
एक मिनट सर। हो गया सर।
हो गया,
Yes sir.
ठीक। हम्म, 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 हम्म। चलो आगे बढ़ते हैं।
देखो अगला पॉइंट, हाँ एनालॉगस टू एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो गया। हाँ नेक्स्ट लिखो, myofibrils done. Next SR releases, SR यानी sarcoplasmic reticulum, SR releases abundant calcium ion, abundant calcium ion, SR releases abundant calcium ion in sarcoplasm, in sarcoplasm that removes masking protein. जैसा कि हम बताए थे, बहुत कैल्शियम आयन आएगा जो कि मास्किंग प्रोटीन को हटा देगा, that removes masking protein जो कि है ट्रोपोनिन एंड ट्रोपोमायोसिन, ठीक है, from active site, from active site से हटा देगा। नेक्स्ट पॉइंट लिखेंगे या उसी में कर देते हैं, resulting formation of contractile complex, resulting formation of contractile complex, ठीक है। Next point, in this case thin filament slides inside, thin filament slides inside the thick filament. जो पतला वाला फिलामेंट है I band, वो मोटे वाले ए बैंड के अंदर की तरफ स्लाइड करता है, ठीक है। Next point, hence length of I band decreases, hence length of I band decreases, length of I band decreases and, and length of I band decreases, um, या इसी में एंड अभी मन नहीं करते हैं। Z disc comes closer, H line disappears, H line या H zone disappears, uh, and there is no change, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, and there is no change in length of A band, in length of A band, है ना, ए बैंड या फिर इसी को एक्टिन बैंड बोलेंगे, A band and actin filament भी कर देते हैं, ए बैंड और एक्टिन फिलामेंट। ए बैंड यानी ए वाला बैंड जिसमें मायोसिन था, और एक्टिन फिलामेंट यानी आई बैंड। याद आ रहा है, घबराना नहीं है। Next, it is effective, it is, ऐसे करता हूं, रिस्पॉन्सिबल, इफेक्टिव छोड़ दो, responsible for movement of body, responsible for movement of body, body movement के लिए यही रिस्पॉन्सिबल है। नेक्स्ट पॉइंट जो इंपॉर्टेंट है, बाय रिवर्सिबल प्रोसेस, अब हाँ ये लास्ट पॉइंट इसके बाद छोड़ देंगे।
सर इसके बाद रहने।
By reversible process relaxation of muscle occurs, relaxation of, अभी आई गेस हाँ आज कल खत्म भी हो जाएगा ये, मसल अकर्स। रिवर्सिबल प्रोसेस से रिलैक्सेशन ऑफ मसल होता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब जैसे मान लो एक बार जैसे, अ, जो हमारा अभी, अ, मास्किंग प्रोटीन था इसमें कैल्शियम बाइंड हो गया और ये मान लो कॉन्ट्रैक्ट कर गया, तो इसको वापस सीधा भी तो होना होगा, तो सीधा कैसे होगा? तो उसके लिए रिवर्सिबल प्रोसेस होता है और रिलैक्सेशन ऑफ मसल अकर होता है। तो उस वक्त एक सवाल बनता है कि सर जब एक बार कैल्शियम चिपक गया तो अलग कैसे होगा? तो उसका जवाब है in relaxed phase, in relaxed phase calsequestrin, calsequestrin protein catches, calsequestrin protein catches calcium ions in SR, calcium ions in SR, SR यानी सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम। ठीक है, अब बताइए कहीं कोई दिक्कत हो तो।
यस सर। नहीं सर।